हेलो गाइस, नमस्कार, welcome आप सबका फिर से हमारी organic green garden चैनल पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में मैं देखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा करेले की सीडलिंग। बहुत ही सेपरेट मेथड्स, बहुत ही आसान मेथड जिसे आप देखेंगे तो आपको भी पसंद आएगी। और ये सीडलिंग मैं कर रहा हूँ बरसात सीजन के लिए, जो कि आज की तारीख है दो जून और आज मैं सीडलिंग करने वाला हूँ, क्योंकि इस समय सीडलिंग जब हम करते हैं सीधे ग्राउंड में, जब हम इसे ग्राउंड में सीडलिंग करते हैं तो इस वक्त जून और मई में बीच-बीच में बरसात भी होती है, तूफान भी आते हैं। तो जब हम सीडलिंग ग्राउंड में करते हैं तो बारिश से हमारी सीडलिंग ख़राब हो जाती है, बेल जो उसकी होती है वो ख़राब होती है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह की सेपरेट मैं कर रहा हूं। और अभी आप देख सकते हैं ये हमारे करेले की जो पैकेट है, दो हाइब्रिड सीड्स है, दो पैकेट में आज सीडलिंग करने वाला हूँ। और ये सीडलिंग हमारे ऑर्डर के लिए है, जो कि मैं आज तैयार करूँगा और इसे बहुत जल्दी मैं शिफ्ट करूँगा, अपने ऑर्डर प्लेस में कर दूँगा। तो आज की मेथड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप देखें कि किस तरह से हमारी सीडलिंग होती है। और ये मेथड्स बहुत ही सक्सेसफुली है, मैं बहुत ही हर बार करता हूँ। अभी आप देख सकते हैं ये हमारी सॉइल जो है, ये मिट्टी मैंने छान करके इसे फुल डे की धूप में ड्राई कर रहा हूँ। दो तीन दिन ये ड्राई होगी और सूख के ये जब तैयार होगी तब मैं इसे डिस्पोजल गिलास में भरूँगा। और तो चलिए दोस्तों, इसकी सीडलिंग मैं अभी इस पैकेट से निकाल करके आपको दिखाता हूँ। और ये हाइब्रिड सीड है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी होती है और फ्रूटिंग भी बहुत ही अच्छी होगी। दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि करेले की जो डिमांड है वो काफ़ी अधिक होती है और समय से पहले अगर हम इसकी फसल जब लगाते हैं और समय से पहले ही इसकी फ्रूटिंग हमें मिलती है तो बाज़ार में इसकी अच्छी रेट भी मिलती है और जो साथ में हम खाएंगे वो तो हमारे लिए फ़ायदे ही है। तो अभी आप ये देख सकते हैं हाइब्रिड सीड है। चलिए मैं इसे निकालता हूँ और आपके साथ दिखाता हूँ कि किस तरह के ये सीड्स है। चलिए निकाल लेते हैं और देखते हैं इसकी सीड किस तरह से है। वैसे दोस्तों करेले की बेल लगाना बहुत ही आसान है। आप इसे जब लगाते हैं तो ये बहुत ही जल्दी फ्रूटिंग करने लगती है, बहुत ही कम समय में, और अच्छी फ्रूटिंग भी करती है। और इसकी केयर उतनी होती नहीं है, बहुत ही कम केयर है। और आप ये देख सकते हैं सीड अभी ये हमारी एक पैकेट की सीडलिंग है। चलिए मैं इसे पानी में डीप करूंगा। सीडलिंग इसे सीडलिंग करने से पहले हमें करेले की बेल जो करेले की जो सीडलिंग होती है उसे पानी में तीन घंटे हमें डीप करके रखनी है। मतलब कि इसकी सीड्स को वाटर में हमें तीन घंटे डुबो देनी है। Then फिर हम इसे सीडलिंग जिस गमले में या फिर किसी भी ट्रे में लगाना चाहें हम लगा सकते हैं। तो इस तरह से अभी हम पानी में डीप कर देंगे ये दो से तीन घंटे के लिए, और फिर इसे हम कभी जो भी ट्रे में करना है या फिर डिस्पोजेबल गिलास में लगानी है। चलिए ये हमारी दूसरी पैकेट आप देख सकते हैं। इसमें एक फंगीसाइड की कटेज भी चढ़ी होती है जो कि कीट से बचाती है सीड्स को। अभी आप देख सकते हैं, ये अक्सर आप देखते होंगे सीड जब आप निकालते हैं तो इस तरह से रेड कलर के या फिर ग्रीन कलर के एक कांटे चढ़ी होती है, तो वो एक तरह की फंगिसाइड है जिससे सीड हमारे जल्दी ख़राब नहीं होते। अक्सर ये सीड्स हाइब्रिड किस्म की जो हम लेते हैं उसी में चढ़े होते हैं। तो चलिए मैं इसे डीप कर देता हूँ लगभग तीन घंटे के लिए। उसके बाद मैं फिर से इसकी सीडलिंग में लगाऊंगा ट्रे में या फिर, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारी अभी आप देख सकते हैं, ये मिट्टी को हमने छान ली है, छन्नी से मिट्टी को छान ली है। और जब छान के मिट्टी हम डालते हैं तो वो मिट्टी बहुत ही हल्की होती है। और ये हमारे पास कंपोस्ट है जो कि बहुत ही कम परसेंट में देने वाला हूँ, लगभग दस परसेंट। वैसे सीडलिंग करते वक्त खाद की ज़रूरत नहीं होती है मिट्टी में, बट अगर आपके पास पुराने खाद हैं, लगभग मान लीजिए अगर आप गोबर की खाद यूज कर रहे हैं तो वो लगभग दो साल पुरानी होनी चाहिए, पूरी तरह से डिकम्पोज, वो भी दस परसेंट। अगर आप गोबर खाद नहीं मिलाते हैं, कंपोस्ट मिट्टी में सीडलिंग करते वक्त नहीं मिलाते हैं तो भी अच्छी होगी। सीडलिंग करते वक्त किसी तरह की खाद की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये हमारी डिस्पोजेबल गिलास अभी आप देख सकते हैं, इसी में मैं मिट्टी को फिल करूँगा और इसमें ही सीडलिंग तैयार करूँगा। ये आप देख सकते हैं हल्की हल्की मिट्टी मैंने भर के फिल करके मैं रख रहा हूँ। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और ये हुआ, चलिए ये आप देख सकते हैं हमारे ड्रेनेज होल। जब भी सीडलिंग हम इस तरह की पोट में या फिर गमले में या फिर इस तरह से डिस्पोजेबल गिलास करते हैं तो उसके ड्रेनेज होल बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, तभी जब एक्स्ट्रा पानी होती है वो ड्रेन होती है और सीडलिंग जल्दी हमारी गलेगी नहीं। अगर इस वक्त आप इस तरह से गिलास में जब हम करते हैं या फिर किसी तरह की होल नहीं बनाते हैं तो एक्स्ट्रा पानी जो होती है वो मिट्टी में बन जाती है और मिट्टी में जब नमी इंक्रीज बहुत देर तक रहेगी तो वो सीड जो है जर्मिनेशन जल्दी नहीं होगी और ज़्यादातर ये सीड जो होते हैं वो गल जाते हैं। तो सीडलिंग नहीं होने के एक वजह ये भी होता है। ये आप देख सकते हैं लगभग तीन घंटे ये हो गई है और ये हमारी सीडलिंग आप देख सकते हैं किस तरह की कलर हो गई है। चलिए अब मैं इस डिस्पोजेबल गिलास में आप देख सकते हैं सभी में मिट्टी भर गई है और इसमें मैं सीडलिंग डालूंगा। ध्यान रखनी है सीडलिंग की, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सीडलिंग के आगे भाग की एक नुकीली जैसे होती है, जिस तरह से अभी ये देख सकते हैं नुकीली भाग, ये मिट्टी के अंदर जाएगी, उस पर रूट बनती है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से डालनी है। हल्की सी मिट्टी गढ़ा करनी है, मतलब एक इंच ही आपको डालनी है, अधिक गहराई में सीड्स को नहीं लगानी है, लगभग एक इंच या हाफ इंच आप दे सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। और ऊपर से हल्की लेयर मिट्टी को हम चढ़ा देंगे, बहुत ही हल्की। और अब हम वाटरिंग कर देंगे। ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से वाटरिंग हो गई है।
तो ख़ास बात हमें ध्यान रखनी है, जब हम सीड्स इस पर बोते हैं तो लगभग एक इंच की गहराई में, अधिक गहराई हमें नहीं जानी है, लगभग एक इंच, और ऊपर से हल्की मिट्टी इसी की लेयर चढ़ा देनी है। चलिए सभी में इस तरह से वाटरिंग एक बार हम कर लेंगे। और वाटरिंग करते समय जब शुरू में हम करते हैं तो पूरी अच्छी तरह से वाटरिंग करनी है। उसके बाद फुल डे के धूप में इसे हमें रखनी है। सीडलिंग हमेशा फुल डे की धूप में ही रखनी होती है। दोस्तों सबसे पहले हमें ये जान लेनी चाहिए कि सीडलिंग हमेशा फुल डे के धूप में ही रखनी चाहिए। फुल डे की धूप में अगर सीडलिंग आप तैयार करते हैं तो उस पौधे की हेल्थ भी अच्छी होती है और फ्यूचर में उस पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, तो फ्रूटिंग भी अच्छी होगी। इसलिए सीडलिंग हमेशा फुल डे के धूप में रखें, जिसमें जिससे कि जल्दी पौधे में उस पर रोग भी नहीं लगते हैं। शेड एरिया में अगर आप सीडलिंग तैयार करते हैं तो वहाँ तो जर्मिनेशन हो जाएगी, बट पौधे की जो सीडलिंग होती है वो पौधे लंबे हो जाते हैं, तो वो पौधे सही नहीं होते हैं, इसलिए फुल डे की धूप में हमें रखनी है। दोस्तों इस तरह से सीडलिंग करने से सीडलिंग की जर्मिनेशन जो सक्सेस रेट होती है वो 100% मिलती है, मतलब बहुत ही अच्छे रिजल्ट हमें मिलती है। चाहे आप इस तरह से डिस्पोजल ग्लास में करें या फिर सीडलिंग एक ट्रे होती है उस ट्रे में भी कर सकते हैं। अक्सर इस मौसम में बारिश हो जाती है तो इस तरह से सीडलिंग करने से जब बारिश अक्सर होती है तो हम इसे शेड एरिया में उठा करके रख सकते हैं या फिर ट्रे होते हैं तो उसे हम रख सकते हैं। इसमें ये सुविधा है। सीधे ग्राउंड में लगाएंगे तो बारिश में वो ख़राब हो जाती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसकी अपडेट वीडियो मैं आपके साथ बहुत जल्दी।